Bollywood में आने से पहले Sonam थी वेट्रेस तो सोनाक्षी थी ड्रेस डिजायनर। जानिए और कौन करता था क्या अपने superstar Rajinikanth के बारे में कितना और क्या क्या जानते हैं आप? क्या आप ही जानते हैं कि acting की दुनिया में आने से पहले वह क्या काम किया करते थे? आप जानकर चौंक जाएंगे कि वह बस conductor थे। सिर्फ यही नहीं, फिल्म Bahubali की actress Tamanna Bhatia iPhone के लिए ऐप डेवलप कर रही थी। ये तो सिर्फ शुरुआत है। आइए आपको बताएं आपके और पसंदीदा सितारे क्या क्या करते थे bollywood में आने से पहले। एक Star Kids में एक है actress Sonam Kapoor. Film Neeraja से अपनी acting के झंडे गाड़ने वाली Sonam के बारे में ये बात तो बहुत से लोग जानते होंगे कि acting की दुनिया में आने से पहले उन्होंने फिल्म ब्लैक में निर्देशक Sanjay Leela Bhansali के साथ बतौर Assistant Director भी काम किया। अब यहाँ आपको उनके बारे में एक और चौंकाने वाली बात बताते हैं, वह ये कि इससे भी पहले 15 साल की उम्र में वह बतौर waitress भी काम कर चुकी हैं। दो मॉडलिंग और acting में पावर जमाने से पहले जॉन अब्राहम कभी एमबीए होल्डर हुआ करते थे। एमबीए करने के बाद इन्होंने नेक्सस इंटरप्राइजेज के लिए बतौर मीडिया प्लानर काम किया। तीन acting की दुनिया में कदम रखने के लिए मुंबई आने से पहले आर माधवन लोगों को पब्लिक स्पीकिंग और पर्सनैलिटी डेवलपमेंट स्किल का कोर्स कराया करते थे। वह खुद इन कोर्स के टीचर थे। चार bollywood में अपने समय के एक्शन किंग कहे जाने वाले धर्मेंद्र acting जगत में आने से पहले American drilling company Boring tubewells के लिए काम किया करते थे। यहाँ काम करते हुए काफी लंबे समय बाद इनको इस बात का एहसास हुआ कि इनका जन्म इन कामों के लिए नहीं बल्कि हिंदी फिल्म इंडस्ट्री में कुछ धमाल मचाने के लिए हुआ है। पाँच बताते हैं कि आइटम डांसर Rakhi Sawant ने 10 साल की छोटी सी उम्र से ही काम करना शुरू कर दिया था। अपने काम की शुरुआत इन्होंने बतौर कैटर की, उसके बाद राखी मुंबई की बार डांसर बनी। इसके बाद अपना जेंडर चेंज करा के वह कई म्यूजिक वीडियो और बी ग्रेड फिल्मों में भी नजर आईं। छह Ranveer Singh Bollywood में आने से पहले एडवर्टाइजिंग कंपनी में बतौर कॉपीराइटर काम किया करते थे। वह जानी मानी एजेंसी और जे वॉल्टर थॉम्पसन के लिए काम किया करते थे। सात बी टाउन के किंग शाहरुख खान दिल्ली में होने वाले कॉन्सर्ट्स के अटेंडेंट हुआ करते थे। आठ सलमान खान की मूवी दबंग के लिए Sonakshi Sinha को खोजा जाता। उससे पहले वह बतौर कॉस्ट्यूम डिजायनर काम किया करती थीं। बता दें कि इन्होंने 2005 में फिल्म मेरा दिल लेके देखो के लिए सारे ड्रेस डिजाइन किए थे। नौ Bollywood के बिग बी के बारे में भला कौन नहीं जानता, लेकिन उनके बारे में ये बात शायद न जानते हों कि एक्टिंग करने से पहले वह एक शिपिंग फर्म शॉ वॉलेस के साथ बतौर एग्जीक्यूटिव काम किया करते थे। इसके बाद इन्होंने एक और shipping firm Bud and company के साथ बतौर फ्राइट ब्रोकर भी काम किया। दस यूपी के एक किसान परिवार में पैदा हुए नवाजुद्दीन के करियर का सफर काफी रोचक रहा। इसकी शुरुआत इन्होंने बतौर केमिस्ट की, उसके बाद इन्होंने दिल्ली का रुख किया। यहाँ कुछ समय तक इन्होंने वॉचमैन के तौर पर भी काम किया। दिल्ली में ही रहने के दौरान इनका इंटरेस्ट थिएटर और एक्टिंग में भी जागा। इस इंटरेस्ट को देखते हुए इन्होंने यहाँ नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा को ज्वाइन कर लिया। यहाँ से शुरू हुआ इनके एक्टिंग का सफर।